नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing में आपका स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। सो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे IDBI बैंक के बारे में, क्या आपको इस शेयर पर निवेश करना चाहिए या नहीं, और इस शेयर से रिलेटेड जो प्राइवेटाइजेशन के न्यूज़ है उसमें क्या लेटेस्ट डेवलपमेंट आई है वो भी हम आपके लिए क्लियर कर देंगे। तो वीडियो एंड तक जरूर देखेगा और कहाँ इस शेयर का सपोर्ट बन रहा है और कहाँ पे रेजिस्टेंस। तो गाइस, सबसे पहले जो कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में बात करें तो कंपनी के फंडामेंटल्स जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है गाइस। कंपनी का स्टॉक ना ही ज़्यादा ओवरबॉट जोन में और ना ही एएसएम की किसी रेड फ्लैग लिस्ट में गाइस। कंपनी की जो annual growth rate, profit generation, revenue growth rate, cash flow statement, income flow statement जो है सारी की सारी पॉजिटिव है गाइस। कंपनी की जो डेप्ट टू इक्विटी, आरओई और अर्निंग पर शेयर है वो भी काफ़ी तगड़ी है गाइस। सो गाइस, हमने आपको पहले भी कहा था और अभी भी कह रहे हैं कि IDBI बैंक में आपको थोड़ा रेंज बाउंड मोमेंटम जो है देखने को मिलेगा जब तक पूरी तरह से न्यूज़ कंफर्म नहीं हो जाती कि इतनी वैल्यूएशन पे जो है गवर्नमेंट अपने स्टेक्स को सेल करेगी और ये प्राइवेट प्लेयर जो है इस कंपनी बैंक के स्टेक को खरीदेगा, तब तक आपको इसमें ऐसा एक रेंज बाउंड मोमेंटम देखने को मिलेगा। तो गाइस, अभी कुछ ज़्यादा लेटेस्ट न्यूज़ नहीं है प्राइवेटाइजेशन के रिलेटेड, अभी सारी जो प्रोसेस है वो अभी हो रही है, तो अभी पता नहीं है कौन सा बायर कितनी वैल्यूएशन पे इस शेयर के स्टेक्स को खरीदेगा। और ऊपर से गाइस अभी जो इसका क्यू टू का रिजल्ट आया वो काफ़ी अच्छा है गाइस, कंपनी ने अच्छा प्रॉफिट जो है पोस्ट किया है। तो मैं आपको यही राय दूंगा, जिस तरह से इसका चार्ट पैटर्न का सेटअप बना हुआ है गाइस, तो यहाँ से हमें लग रहा है कि ये पचास रुपये के टारगेट, पचास से लेके फिफ्टी फाइव के टारगेट आपको आने वाले महीनों में जो है दे सकता है। तो आप इस शेयर पे जो है बुलिश रह सकते हैं। फोर्टी टू का आपने इसमें स्टॉप लॉस लेके चलना है और आपको फिफ्टी फाइव के टारगेट जो है आने वाले टाइम में इस शेयर में देखने को मिलेंगे। गाइज, आपको हम यही कहेंगे आप बैंकिंग सेक्टर पे जो बुलिश रह सकते हैं, बैंक stocks पे जो है बुलिश रह सकते हैं। बैंक सेक्टर पहले भी आउट परफॉर्म कर चुका है और आने वाले टाइम में भी आउट परफॉर्म करेगा। हमने आपको पहले भी कहा था कि हम भी बैंकिंग सेक्टर पे बुलिश है और हम आपको भी कहेंगे कि आप बैंकिंग सेक्टर पे बुलिश रहिए। तो गाइज, मैं आपको यही राय दूंगा, आप जो है IDBI बैंक में पोजीशंस बनाइए, आपको थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा। 55 के टारगेट आपको आने वाले टाइम में शेयर में देखने को मिलेंगे और जो ये रेट हाइक वगैरह और इससे बैंक को काफ़ी फ़ायदा होगा गाइस। तो मैं आपको यही राय दूंगा, आप जो है इस बैंकिंग शेयर पे भी बुलिश रह सकते हैं। कंपनी का एबिटा भी जो है पॉजिटिव है गाइस और कंपनी का आरएसआई इंडिकेटर भी इसमें बुलिश ट्रेंड हमें शो करे। तो अभी भी मैं आपको कह रहा हूँ गाइस, 55 के टारगेट आपको इस शेयर में आने वाले महीनों में देखने को मिल सकते हैं। तो आप जो है इस शेयर पे ज़रूर अपनी पोजीशंस बनाने की सोचें और आने वाले टाइम में ये शेयर आपको अच्छे खासे जो है रिटर्न बना के दे सकता है। और अगर इसकी वैल्यूएशन अच्छी खासी बैठी और अच्छे खासी वैल्यूएशन भी इसकी स्टेक बिके तो ये शेयर जो है आने वाले टाइम में रॉकेट हो सकता है और आपको मल्टी बैगर रिटर्न देने की क्षमता भी ये रखता है। तो गाइस, ज़रूर इस शेयर को अपने रडार पे रखिएगा और इस शेयर पे ज़रूर बुलिश रहेगा। और ऐसी और वीडियो देखने के लिए जो है हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियोज़ को प्लीज़ लाइक कीजिए। Thank you guys.